Hey, what's up everyone? This is Hitesh Jitwani. I am back with the new video for the standard 12 poem number 2. The poem name is An Elementary School Classroom in a Slum. तो ये जो पोएम है basically it is written by Stephen Spender and यहाँ पे जो slum slum मतलब जो बैकवर्ड एरिया होता है, जो झोपड़पट्टी वगैरह होता है, उस एरिया के बारे में बात की गई है और वहाँ के जो स्कूल्स हैं, जो एलिमेंट्री मतलब प्राइमरी स्कूल्स हैं, उनके बारे में बात की गई है। Let us start. Far, far from gusty waves the children faces, like rootless weeds and their hair torn round their pallor. The tall girl with a weighted down head, the paper seeming boy with red eyes and stern unlucky hair, of twisted bones, reciting a father's gnarled disease, his lesson from his dark at the back of the dim class. One unnoted, sweet and young, his eyes live in the dream of squirrel's game, in tree room and uh, other than this. तो far far from gusty waves this children faces, तो इन बच्चों के जो फेसेस हैं, गस्टी वेव्स मतलब एनर्जी, तो इन बच्चों के फेस पे ना कहीं पे भी एनर्जी लग नहीं रही है। Like rootless weeds the hair torn round their pallor. तो रूटलेस वीड्स ऐसे मतलब ये ऐसे लग रहा है कि उनको ज़मीन से निकाल दिए गए हों, इनकी कोई ग्रोथ नहीं है और इनके जो बाल हैं वो भी थोड़े क्लमजी टाइप हैं। वहाँ पे द टॉल गर्ल, एक लंबी सी लड़की बैठी हुई है जिसने अपना सर झुका के रखा है, मतलब उसने अपना वी जो है, अपना जो हेड है वो डाउन करके रखा है। The paper seeming boy and paper seeming boy जो है यहाँ पे एक दुबले पतले बॉय के लिए वर्ड यूज़ किया गया है with a red size. So red size इसीलिए बताया गया है क्योंकि हम जब भी किसी रेड के आईज देखते हैं तो that always in the search of food. तो यहाँ पे भी इस बच्चे की आंखें भी जो है वो रेड के आईज से कंपेयर की गई हैं। The stern unlucky head और ट्विस्टेड बोन्स, और ये जो बच्चा है ये कैसा है, ये ट्विस्टेड बोन्स वाला अनलकी बच्चा है और ये हमेशा अपने फादर की ग्नाल डिसीज़ के बारे में बताता है। सो, ये जो डिजीज़ है इसको ट्विस्टेड बोन्स की, दैट माइट बी पॉसिबल उनके फादर को भी रही होगी और ये जेनेटिक चलती आ रही है। His lesson from his dad at the back of dim class, one unnoted swing sweet and young. Class के पीछे एक बच्चा बैठा हुआ है जो अननोटेड है, मतलब जिसके बारे में ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देते। And he sweet and young as well, he is eyes live in a dream, और इसकी आंखें जो हैं वो सपनों में ज़्यादातर रहती हैं। और ये जो है वो रूम के बाहर स्क्विरल्स की गेम है वो विंडो से बाहर देख रहा है। On sour cream walls donation Shakespeare's head, cloudless at dawn, civilized dome riding all cities, belled flowery tireless valley, open-handed map awarding the world its world, and yet for this children this window, not this map, their world where all their futures are painted with fog.
A narrow street sealed with an lead sky far far from the rivers, capes and stars of words. तो यहाँ पे अगर हम देखें ऑन सोर क्रीम वॉल्स, तो <clears throat> ये जो दीवारें हैं, जो स्कूल की दीवारें हैं, वो एक तरीके से पूरी ख़राब हो चुकी हैं। वहाँ पे कुछ डोनेशंस दिए हुए हैं। डोनेशंस में कौन सी तीन चीज़ें हैं? दैट इज़ शेक्सपियर्स हैट, एक शेक्सपियर का जो फोटो लगा हुआ है वो, civilized dome riding all the cities, bell frowly trellis valley, और दूसरा एक ट्रायलिस वैली का भी पिक्चर वहाँ पे है, open handed map, and third one जो है वो एक मैप है। ओपन हैंडेड मैप मतलब that map is always always inviting the people, awarding the world of its world, and yet for this children this windows not this map their world. तो इन बच्चों के लिए जो अगर हम देखें तो ये बच्चे slum एरिया में रहते हैं। इन बच्चों के लिए अगर हम देखें तो मैप इनके कोई काम का नहीं है, इनका जो वर्ल्ड है वो विंडो है। मतलब <clears throat> ये बच्चे जो हैं ज़्यादातर स्कूल के बाहर देखते रहते हैं एंड पोएट जो है वो चाहते हैं कि इन बच्चों को यहाँ से मतलब slum एरिया से बाहर निकाला जाए। Where all their life future vented with fog, और इनके जो फ्यूचर है वो हमेशा कैसे रहते हैं, फॉग में, मतलब धुंध धुंध में रहते हैं, जिसके बारे में किसी को कोई क्लैरिटी नहीं है कि उनको फ्यूचर में करना क्या है। The narrow street sealed with the lead sky, और इनकी जो गलियाँ हैं वो जो है वो एक नैरो स्काई का मतलब होता है कि भाई अब जहाँ तक देखो ना तो आपको सिर्फ ज़मीन और आसमान दिखेगा, कहीं पे भी कोई डेवलपमेंट वगैरह नहीं है। Far far from rivers capes and star of words, तो ये जो <clears throat> slum एरिया है ये रिवर से भी दूर है, ये capes and star of words से भी दूर है। सो स्टार्स ऑफ वर्ड्स मतलब ये Education की बात की गई है यहाँ पे। The third stanza, surely Shakespeare is wicked, the map is a bad example, with ships and the sun and love tempting them to steal. For lives that slowly turn into their cramped halls, from fog to endless night. On their slang hip, the children wear skins peeped through the through by bones and spectacles of steels, with maddened glass like bottle bits of stones, bottle bits on stones. All of their time and space are foggy slur. So blot their maps with a slum as big as doom. तो यहाँ पे बताया गया है कि ये जो शेक्सपियर है इनके लिए विक्ड विक्ड मतलब राक्षस के समान है। मैप जो है मैप वो भी उनके लिए एक बैड एग्जाम्पल है। With this ship sons and love tempting to their steals, क्योंकि अगर हम बात करें तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें इनको मोटिवेट करती हैं चीज़ों को चुराने के लिए। जैसे कि मैप है तो मैप में जो चीज़ें हैं that is tempting to the students कि भाई वो सारी चीज़ें चुरा ले। For lives that slowly turn into their cramped holes from fog to endless night. और इनकी जो अ, अगर हम बात करें कि यहाँ पे एंडलेस नाइट मतलब यहाँ पे जो जल्दी धूप मतलब क्या होता है, ये वहाँ पे जल्दी रात हो जाती है, तो इनकी जो नाइट्स है वो एंडलेस रहती है, मतलब ये कभी उस अंधकार से बाहर निकल ही नहीं पाते। On the slang heap this children wear skin peep through by bones. और ये जो बच्चे वो इतने दुबले पतले, ऐसा लगता है कि उन्होंने अपनी बोन्स के ऊपर जो है वो स्किन पहन के रखी हुई है। And spectacles of steels with maddened glass. और इन बच्चों ने जो चश्मे, जो स्पेक्टिकल्स पहने हुए हैं वो स्टील के बने हुए हैं, उनका जो फ्रेम है वो स्टील का है, और उनके जो ग्लासेस हैं, जो चश्मा है वो भी कैसा है, वो टूटा फूटा सा है। Like bottle bits on stones. और बॉटल बिट्स ऑफ स्टोन्स का मतलब होता है कि वो ऐसा कांच जो टूट चुका है। All of their time and space are foggy slum, so blot their maps with the slums as big as doom. क्यों यहाँ पे पोएट ऐसा बोल रहे हैं कि इनका जो ज़्यादातर टाइम जो होता है वो किस में चला जाता है, ये फॉग में, मतलब धुंध में चला जाता है। और पोएट जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि इनकी जो जगह है जहाँ पे ये लोग रह रहे हैं उसको भी कहीं ना कहीं हमें मैप में दिखाना चाहिए। तो हमें ये मैप में क्या करना चाहिए, ब्लॉट करना चाहिए। Unless governor, inspector, visitor, this map becomes their window and this windows that shut upon their lives like a catacombs. तो यहाँ पे क्या है कि poet is requesting the people like जो गवर्नर, इंस्पेक्टर या जो विजिटर्स हैं वो लोग यहाँ पे आओ और इस एरिया को आप मैप में डालो, जिसकी वजह से लोगों को पता चले और इन लोगों को यहाँ से बाहर निकालो, क्योंकि ये जो है वो कैटाकॉम्स जैसे कि मतलब जैसे कि बोलते हैं ना कॉफिन जैसा रहता है, ये यहाँ पे बंद हो चुके हैं। Break O break O break open till they bake the town and show the children of green fields and make their world run azure on gold sands and let their tongues run naked into the books and white and green sleeves open. History there whose language is the sun. Poet जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं break O break open till the break the town, हमें उनको यहाँ से बाहर निकालना है, इस टाउन से बाहर निकालना है। And show the children the green fields, हम बच्चों को क्या दिखाना है, वो ग्रीन फील्ड्स दिखानी है। And make their world run azure on a gold sands. So run azure, azure जो होता है दैट इज़ स्काई कलर, तो वो फ्रीडम शो करता है। हमें इन बच्चों को क्या दिखाना है, जो गोल्डन सैंड्स हैं, जो मिट्टी है वो भी दिखानी है, मतलब ज़मीन के बारे में बताना है। And let the tongue run naked into the books white and green leaves open. और हमें इन बच्चों को run the tongues on greens and whites का मतलब रहता है कि हमें इन बच्चों को पढ़ाना सिखाना है। History there whose language is the sun. So इस पोएम में जो है ज़्यादातर पोएट जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं सारे लोगों को कि इन बच्चों को हमें क्या करना है, इस slum से बाहर निकालना है। Thank you so much for watching this video. Let me know if you have any question or doubts. I will be more than happy to help you. Stay safe. Have a great day. Bye bye.